सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। क्या हाल चाल है वाईटी वाले वेलकम है my on my YouTube channel. और आज ही मैंने बनाए थे जो अमृतसरी फ्राई फ़िश होती है वो बनाई है। और साथ में मैंने बनाए हैं नान और जो जैसे पिज़्ज़ा जैसे जो गार्लिक नान आते हैं वो वाले मैंने बनाए थे। चीज़ और प्याज के साथ आगे आपको दिखाती हूँ। ये मैंने फिर क्लिप कर ली थी छोटी छोटी बना ली थी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर भी करती हूँ। बड़ी अच्छी बनी थी, मज़ेदार फ़िश बनी थी हमारी। और साथ मैंने ये ग्रीन चिल्ली जो है वो और अनार की चटनी के साथ ये बड़ी अच्छी लगती है। ये मेरे पास अनार की चटनी थी और साथ में मैंने देखे ये गार्लिक नान बनाई हैं जो मैंने चीज़ ऊपर डाल के और <clears throat> टमाटर और साथ प्याज डाला था। तो बड़ा टेस्ट इसका अच्छा आता है जब हम ऐसे बनाते हैं। थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से कुकिंग की जाए तो अच्छी लगती है, मज़े की होती है, बच्चे भी पसंद करते हैं और मुझे बहुत शौक़ है ऐसे कुकिंग करने का। और स्पेशली मैं चुलबुली मियाऊँ को बोलना चाहती हूँ कि चुलबुली मियाऊँ अगर आप देखेंगे ये वीडियो तो ऐसा मत करना यार, जो आपने बोला था वर्ड खाना तो मतलब ऐसा खुश होके बनाया करो और enjoy करा करो, उसमें ना वो होता है, मज़ा ही कुछ अलग है। देखिए मैंने ये नान बनाए हैं और आपको अभी बताती हूँ मैंने बनाया कैसे है, देखें। अभी जी मैंने ये मेरे पास फ़िश थी, तीन पैकेट मैं लाई थी, बोनलेस जो पीस फ़िश होती है वो है मेरे पास। और इसको मैंने थोड़ा सा सिरका, एप्पल साइडर विनेगर, मेरे पास दूसरा विनेगर नहीं था अभी इस टाइम में, और मैंने एप्पल साइडर विनेगर डाला है। और साथ में मैंने ये लहसुन और अजवाइन थी वो डाली है। और साथ में मैं डालूँगी जी तंदूरी मसाला, थोड़ा इसमें रेड चिल्ली भी आ जाएगी। वैसे रेड चिल्ली डालते हैं लेकिन बच्चों, बच्चे खाते नहीं हैं खुश होके, तो मैं रेड चिल्ली कम यूज़ करती हूँ और उसकी जगह पे मैं यूज़ करती हूँ जी ये तंदूरी मसाला जो आता है, चिकन में भी डाल सकते हैं। और इसके साथ मैंने एक एग डाला है इसमें, और साथ मैंने डाला है एक दो चम्मच दही के, इसमें पानी बिल्कुल नहीं है मैंने ऐड किया है। और बेसन डाला है, बेसन मैं डाल रही हूँ अभी इसमें चार चम्मच हो ही जाएंगे, जो छोटे चम्मच वो चार बनते हैं, और ये बड़े मैंने डाले थे, बड़ा चम्मच था मेरे पास, तो मैंने ये एक चम्मच जो है राइस फ्लावर डाला है इसमें। और ये मैं डाल रही हूँ अभी दही।
दही के मैंने दो चम्मच डाले हैं और इसमें साथ हम डाल देंगे अभी नमक वगैरह जो भी मिक्स कर देंगे, नमक और मसाला डाल के काली मिर्च वगैरह। तो इसको ना ऐसे मैरिनेट करके हम रख देंगे दो घंटे के लिए। अभी चार बजे हैं तो चार बजे मैंने मैरिनेट कर दिया है और अभी मैं पकाऊंगी इसको साढ़े के छः बजे मैंने बनाना शुरू करना है। तो हमारा साढ़े के सात का टाइम है कुकिंग खान मतलब डिनर का तो साढ़े के सात बजे तक रेडी हो जाएगा। अभी मैंने इसमें नमक और नींबू भी मिक्स कर दिया है। लेमन अगर लेमन नहीं भी है तो सिरका भी आप ये ऐड कर सकते हो। तो लेकिन जो ये सिरका और नींबू होता है, इससे ना कोई भी स्मेल नहीं रहती है। उसमें फ़िश की कोई स्मेल या कुछ भी ऐसी स्मेल नहीं आती और मैरिनेट में इसका टेस्ट ही अलग सा आता है, बड़ा अच्छा बनता है ये। और ये मेरे पास है मसाला जो होता है, मिक्स मसाला होता है जो सभी चिकन वगैरह में डाल सकते हो, वो मैंने डाल दिया है। जहाँ पे उसको मैरिनेट करके रख दिया है मैं, मैंने। और यहाँ पे मैं कर रही हूँ नान की भी तैयारी करके रख लेती हूँ और बाद में जब मैं वो ऊपर फ़िश बनाऊंगी और साथ ही मैं ये नीचे ओवन को भी ऑन कर दूँगी। ये मैं रेडीमेड लेके आई थी, गार्लिक नान जो होते हैं बड़े अच्छे बनते हैं, इसका टेस्ट भी बड़ा अच्छा होता है। इसमें मैंने डाला है जी चीज़, मैंने ये देखिए मैंने बूर के रख लिया है कद्दूकश करके। और ये है चीज़ के साथ बड़ा अच्छा लगता है नान। और ये मैं चीज़ डालूँगी और जैसे पिज़्ज़ा के ऊपर हम आ, करते हैं टॉपिक वैसे ही कर देंगे इस पे भी। और साथ में डालूँगी इसके ऊपर टमाटर और ग्रीन अनियन। और साथ करेंगे जी हम प्याज ऐड। और ये चिकन के साथ फिर बड़ा fish के साथ सॉरी बड़ा अच्छा लगता है। ये मैं प्याज कर रही हूँ इसमें ऐड। बच्चे आपको पता है रोज़ रोज़ रोटी खाना पसंद करते ही नहीं है। जहाँ के बच्चे जो हैं ना बहुत तंग करते हैं रोटी खाने के मामले में। और हमें आपको पता ही है रोटी अच्छी लगती है, लेकिन हम साथ साथ अभी दो दो तीन दफ़ा हमारे घर पे रोटी बनती है, बाकी ये चीज़ें होती हैं, कोई पास्ता हो गया, नान हो गए, जब पानी वगैरह हो गई, ऐसी चीज़ें बनती है। तो ये मेरे पास ना था कि कुसकुस में जो डालते हैं मटेरियल, वो मैं इकट्ठा ही मिक्सी होता है, ऐसे मिक्सी में मिल जाता है, तो मैं साथ वो थोड़ा सा डाल देती हूँ इसमें। तो रेडी हो गए हैं ये मेरे, तकरीबन मैंने रेडी करके रख लिए। ओवन में लगाऊंगी जब हमने खाने के टाइम में, तब भी इसको करेंगे, थोड़ा पंद्रह बीस मिनट के लिए रख लेंगे बीच में, बहुत अच्छे बनेंगे।
और यहाँ पे मैं आप देख रहे हैं कि मैंने वो अभी ढाई घंटे के बाद मैंने तेल रख लिया तेल हो रहा है जी मेरा गरम और ट्राई करते हैं, अगर एक डाल के देखते हैं पहले कि कैसी गरम हो गया है अच्छे से। तो फिर हम फ्राई करेंगे फ़िश को। और ये बहुत मज़े की फ़िश बनती है और ये इमली की चटनी के साथ भी और चिल्ली के साथ, चिल्ली चटनी जो होती है बड़ी अच्छी लगती है, लेकिन मैंने मैं एक और अब बताऊंगी, अगर आपको कहीं अनार की चटनी मिल गई तो वो तो क्या कहने उसके, और चिल्ली के साथ इतनी मज़े की वो उसका टेस्ट आता है। मैंने जब मुझे मिलती है मैं तीन चार कट्ठी बोतलें ले आती हूँ। ये जहाँ देखें फ़िश पकौड़ा कितना अच्छा बना है, amritsari fish जो है बहुत अच्छी बनी है और बड़ी मज़े की ये बनी है, कुरकुरी, कोई सॉफ्ट नहीं रही, मतलब बहुत अच्छी बनी है। जैसे हम जाके बाहर रेस्टोरेंट में खाते हैं वैसी की वैसी टेस्ट आया है इसका। तो होप आपको मेरी ये छोटी सी कोशिश आज की भी ये पसंद आएगी और करना आप भी ट्राई और मुझे बताना ज़रूर। और माही जान जी स्पेशली आपके भी लिए है क्योंकि रोज़े में अफ्तारी के लिए मैंने बनाई है और बाकी भी सभी सभी को अच्छी लगेगी, होप आप enjoy करोगे। तो मैंने भी अपना डिनर बहुत ये enjoy किया था, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर भी करूँगी। तो खुश रहें हमेशा जी। और ईद की भी मुबारकबाद मैं पहले ही दे दूँ अगर कोई वीडियो मेरी देख रहे हैं, और अभी ईद का टाइम है। Thank you ji.